हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अभी सेफ होंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे हम सेटअप के बारे में बात करेंगे जो हमने USDJPY में यूज़ किया और एक बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न किया, ठीक है। हम लाइव देखेंगे कि कैसे वो सेटअप था, मैंने वो सेटअप क्यों क्रिएट किया और क्या उसके बीच का टेक प्रॉफिट का रीज़न क्या था, स्टॉप लॉस का रीज़न क्या था। अगर आप इसको समझ जाते हो तो आपको कहीं पर किसी के ऊपर निर्भर होने की जरूरत नहीं है, आप खुद से ट्रेड करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने टेलीग्राम पर आप लोग को ले जाना चाहूँगा, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मेक श्योर आप इसको ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर मैंने लेवल आपको दे दिया था, मैंने साफ लिखा था three levels I am interested in USDJPY buying side clear यहाँ पर लिखा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने बताया कि जो थर्ड लेवल है उसके नीचे अगर फाइव मिनट में कोई भी कैंडल क्लोज करती है तो हम एग्जिट हो जाएंगे ट्रेड से। यानी मैंने रिस्क टू रिवॉर्ड सब कुछ आपको मैनेज करके दिया था और मैंने बोला था रिस्क मैनेजमेंट करके यहाँ पे ट्रेड करना। यहाँ पर आप देख सकते हो सारे टारगेट जो है अचीव हुए, हमको लगभग यहाँ पे हंड्रेड पिप्स मिल गया, ठीक है। मैंने सारी एंट्रीज दिखाई जो मैंने यहाँ पर की थी, ये आपके सामने, तो मुझे स्क्रीनशॉट डालने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर जब मैं निकला तो मैंने आपको बता दिया कि मुझे हंड्रेड पिप्स, हमें हंड्रेड पिप्स मिल चुके हैं, थर्टी पिप्स का रिस्क था। अब यहाँ से आप स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो और वहाँ से अगर आप देखोगे सिस्टम पे अगर हम आते हैं तो वहीं से मार्केट जो है वो डंप हो गई। तो सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं, क्या रीज़न था, क्यों शेयर किया और कैसे क्या चीज़ें। देखो सबसे पहले मैं आपको दो चार्ट पे ले जाऊँगा, पहला चार्ट ये रहा, दूसरे पे ले जाके पहले मैं आपको रीज़न समझाता हूँ। और मैं आपको एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट ये समझाऊंगा कि हम सब लोगों ने यहाँ पर तीन एंट्रीज़ के, के लिए बोला था, लेकिन हमने सबको तीन एंट्रीज़ के लिए बोला था, बट यहाँ पर हमारी दो एंट्री फिल हुई, तीसरी नहीं फिल हुई। बट मेरी अगर आप देखोगे तीसरी एंट्री फिल हो गई है, वो एंट्री आपको यहाँ पर दिख रही है, ठीक है, जो मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिखाया, जो ये वाली एंट्री है one two nine point seven five four, ये मैंने कैसे फिल की, सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो में यही रहने वाला है, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर चलते हैं हम USDJPY के चार्ट पे। USDJPY के चार्ट में मैंने आप लोग को सिंपली क्या किया, जो यहाँ पर वन आवर जहाँ से मोमेंटम हुआ था, ठीक है, जहाँ पर थ्री ग्रीन कैंडल्स थी, मैं आपको बताता हूँ प्राइस लगभग यहाँ पर था, इस पॉइंट पर लगभग प्राइस था, ठीक है, जब मैंने आपको एंट्री दिया। और यहाँ पर ये कैंडल बन रही थी, अगर आप जाते हो प्रीवियसली चार्ट में देखते हो तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, बैक जाते हैं। ये आप कैंडल देखो, ये वाली कैंडल फॉर्म हो रही थी, पंद्रह मिनट का ये चार्ट है, तब मैंने आपको जो है सिग्नल दिया था। अभी आप देखो पहली हमें क्या रूल क्या अप्लाई करना है, जो मेरा आपने अगर डिमांड सप्लाई का वीडियो नहीं देखा तो मेक श्योर आप उसको चैनल पर जाकर technical analysis की सीरीज में देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक रेड कैंडल है, उसके बाद थ्री ग्रीन कैंडल्स, मतलब यहाँ पे बहुत अच्छी बाइंग हुई है, वन आवर का टाइम फ्रेम है, ठीक है। इसका मैंने हाई मार्क किया, लो मार्क किया प्रीवियस कैंडल का, जैसे ही हाई लो मार्क किया एक लेवल निकल कर ये आया और एक लेवल निकल कर ये आया, ठीक है। अभी चलते दूसरे चार्ट पे जहां से मैंने आप लोग को एंट्री दिया था। ये रहा इसका हाई, मैंने आपके सामने मार्क किया, ये लो मार्क किया, आपको मैंने इसका एक हाई का लेवल दिया, एक लो का लेवल दिया, ठीक है। हमारा जो रूल है, रूल क्या है कि हम यहाँ पे कैंडल के हाई पे एंट्री करेंगे जब यहाँ पर प्राइस आएगा, इसके इन बिटवीन जो है हम एंट्री तभी करेंगे जब price action बनाएगा, वरना हम थर्ड पॉइंट का वेट करेंगे। लेकिन मैंने आपको वन टू थ्री दिया क्योंकि मुझे पता था बीस से ही चला जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपने फर्स्ट एंट्री किया, सेकंड एंट्री किया, यहाँ से आपको लगातार प्रॉफिट मिला। अब यहाँ पर मैंने आपको क्लियर कर दिया मेरा सेटअप क्या था। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर मैंने कैसे स्टॉप लॉस ट्रेल किया, मैं कहाँ पर एग्जिट हुआ और साथ ही साथ मैंने थर्ड एंट्री कैसे फिल किया, ठीक है। चलते हैं तीसरे पे। यहाँ पर अगर आप देखोगे मैंने वन आवर का चार्ट लिया, मैं थोड़ा सा पीछे गया और मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाई। ये देखो first time touch, second time touch, third time, और मुझे पता था ये फोर्थ टाइम भी यहाँ टच हो सकती है, तो हो सकता है यहाँ एक डिमांड क्रिएट हो और प्राइस का पॉइंट जो है वो नीचे ना टच हो, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा रिस्की था तो मैंने आपको नहीं दिया, मैंने आपको सही साइड रखा कि आप थर्ड एंट्री का वेट करो, बट मुझे यहाँ पर एंट्री मिल गई। अगर आप देखोगे सेवन एट वन है, यहीं पर एक्जैक्टली मुझे एंट्री मिली है। अब चलते हैं पाँच मिनट और तीन मिनट के चार्ट पे कि मैंने कैसे कैसे स्टॉप लॉस को ट्रेल किया, ठीक है, उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर चलते हैं, मैंने कब एंट्री लिया यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये पहले आप फिर से क्लियर कर लो कि यहाँ पर जो मैंने एंट्री किया था आपके साथ सारी चीज़ें शेयर की, सेवन फाइव फोर पर मैंने एंट्री किया, ठीक है। आप ये यहाँ पर चलते हैं फाइव मिनट के चार्ट पे, अगर आप देखो तो ये यहाँ पर ये वाली कैंडल बनी थी और मुझे पता लग गया था डिमांड यहाँ पर आ चुकी है, मैंने यहीं पर एंट्री लिया। मेरा एसएल अगर आप यहाँ से देखोगे, मैंने यहीं पे एसएल लिया, उस वक्त इसके नीचे मेरा ये था, कितना छोटा, मतलब सत्रह अट्ठारह पिप्स का यहाँ पे एसएल था। अब यहाँ से देखो प्राइस ऊपर गया। अब जब जब प्राइस ऊपर जाता है, मेरी आदत है मैं पाँच मिनट तीन मिनट पे एक चार्ट बनाते रहता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे, ठीक है, इस तरह प्राइस ऊपर गया, ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट हुआ और प्राइस ऊपर गया। एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, ठीक है, डी एक्स वाई में चलते हैं। डी एक्स वाई में मैंने आपको सेम लेवल्स दिए थे। डी एक्स वाई यहाँ चलते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पे, ठीक है। डी एक्स वाई ने हमारे पूरे साथ यहाँ पे पूरा ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ और इस तरफ डी एक्स वाई ने ब्रेकआउट किया। डी एक्स वाई का ब्रेकआउट जो था वो पूरी तरीके से फेक आउट हो गया, इस वजह से हमारा जो यहाँ पर ब्रेकआउट था वो भी फेक आउट हो चुका है। डी एक्स वाई भी मैंने चैनल पे दिया था, आप जाकर देख सकते हो। अब चलते हैं U S D T, sorry, U S D J P Y के चार्ट पे, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं और अभी मैं आपको दिखाता हूँ। पहला आपने ये देखा कि ये ब्रेकआउट हुआ, अब मुझे पता लग गया कि यहाँ पे बुलिशनेस इसमें आने लगी है, ये इस तरह जाएगा। अब देखो कितना अच्छा technical analysis फॉलो हुआ, सिर्फ price action. एक सेटअप होता है, सेटअप के बाद हमें price action को फॉलो करना है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। मैं इसलिए सारी चीजें ए टू जेड आपको गाइड कर रहा हूँ। अगर मैं सिग्नल ना देता तो शायद आप लोग में से कोई इसको ज़्यादा इंटरेस्टिंग इंटरेस्टली इतना देखता भी ना, ठीक है। अब देखो प्राइस यहाँ से गया, रिटेस्ट किया, रिटेस्ट के बाद एक जोन में प्राइस आ गया। अब यहाँ पे देखो फिर ट्रेंड लाइन बनी, ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ, लेकिन फिर प्राइस जो है वो एक जोन में आ गया। मैंने ये पूरा जोन ड्रॉ किया। अब ये जो पूरा जोन ड्रॉ किया, फिर मैंने यहाँ से ट्रेंड लाइन बनाई। यहाँ पे जितना भी आपका price action का एक्सपेरिमेंट है आप कर सकते हो, क्योंकि आपने नीचे स्टॉप लॉस लगा रखा है, ठीक है। तो इसमें आप three minute two minute scalping भी कर सकते हो। कल को मैं जब स्कैल्पिंग स्टार्ट करूंगा मैं उसकी भी वीडियोस बना के दिखाऊंगा। अब आप देखो यहाँ से फिर प्राइस ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। ये जो चैनल बना हुआ है यहाँ पे चलते हैं फाइव मिनट पे, आपको क्लियर दिख जाएगा, ठीक है। आपको दिखेगा पूरा चैनल जो था, ये पूरा जोन जो था ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ। अब मैं रुका हुआ था। अब मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट यही था कि जब ये लेवल टेस्ट हो रहा था, ठीक है, मैंने एग्जैक्टली इसी पॉइंट पर एग्जिट कर दिया, मैं बिल्कुल नहीं रुका। रीज़न क्या था, मैं घर पे नहीं था उस टाइम पे, मेरे पास मोबाइल था ना तो मेरे पास आ, मेरा आईपैड था ना तो लैपटॉप था, कुछ नहीं था। तो मुझे थ्री मिनट टाइम फ्रेम पे देखने में थोड़ी सी दिक्कत होती। तो मैंने कहा मुझे बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल चुका है, मेरा मतलब सारा का सारा लॉस भी रिकवर हो गया, प्रॉफिट में भी मैं आ गया, मुझे बहुत अच्छा प्रॉफिट हो रहा था। तो मैंने नीचे से एकदम, आप सोचो एकदम मैंने बॉटम पे एंट्री ली थी और एकदम यहाँ से अगर आप मुझे देखोगे, मैं मुझे शायद लगभग अस्सी से पचासी पिप्स I think so मिल गया था, ठीक है। सौ पिप्स दिख रहा है, बट मैंने जो यहाँ पे एंट्रीज ली थी थोड़ी थोड़ी करके, उस हिसाब से मुझे अस्सी पचासी पिप्स लगभग मिला, ठीक है। और मैंने एग्जैक्टली इस पॉइंट पे फाइव मिनट में प्रॉफिट बुकिंग किया। जैसे मैंने प्रॉफिट बुक किया प्राइस इसके ऊपर निकल गया, रिटेस्ट भी हो गया, लेकिन आप वहाँ से देखो प्राइस गिर गया। अब इसके इसके यहाँ पे एंट्री जो मैंने जो एग्जिट किया उसका रीज़न क्या था, मैं जब रिसेंटली पीछे गया तो मुझे ये दिखा कि प्राइस यहाँ पे रेजिस्टेंस खा के नीचे आया, फिर रेजिस्टेंस हुई, फिर नीचे आया, फिर इसी जोन में कभी ब्रेक नहीं कर पाया, फिर ऊपर गया रेजिस्टेंस, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस थी मेरे लिए। उसके बाद मैंने DXY को उस टाइम पे देखा, अगर आप देखो तो एग्जैक्टली सेम पैटर्न था, DXY भी इस तरह से ऐसे कैंडल बनाकर नीचे आ चुका था, सपोर्ट से नीचे आ चुका था। तो मैंने एग्जिट करना इस टाइम पर बिल्कुल सही समझा कि DXY resistance पे है, प्राइस रेजिस्टेंस पे है, मुझे मेरा टारगेट मिल गया, तो मैंने ग्रीडी ना होते हुए मैंने एग्जिट कर दिया। और उसके बाद आप देख सकते हो USDJPY में लास्ट टाइम आपको याद होगा मैंने जहां पर एग्जिट किया था, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। आपके सामने वीडियोस हैं, आप चैनल पे जाकर देखना। मैंने यहाँ पर, मैं आपको दिखाता हूँ, लास्ट टाइम मैंने यहाँ पर एग्जिट किया था और यहीं से मार्केट फॉल हो गई थी। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर एग्जिट किया और I think so sorry यहाँ पर मैंने एग्जिट किया था, यहाँ से मार्केट फॉल हो गई थी, यहाँ से मैंने एग्जिट किया, यहाँ से मार्केट फॉल हो गई। मैं मैंने इस वीडियो में भी कहा था कि ज़रूरी नहीं कि मैं जहाँ से एग्जिट करूँ मार्केट वहीं से गिर जाए, लेकिन ऐसा हुआ। फिर से मैंने यहाँ पे एग्जिट किया, मार्केट यहीं से गिर गई, तो ये ज़रूरी नहीं है। बस मैंने हर टाइम पे यही चीज़ यूज़ किया, DXY resistance पे रहता है, मेरा प्रॉफिट टारगेट पूरा हो चुका रहता है, मेरी एंट्री सही होती है, एंट्री सही होगी तो रिस्क रिवार्ड मैनेज हो जाएगा। तो होप कि आपको सेटअप समझ में आया होगा, सारी चीज़ समझ में आई होगी। कुछ नहीं समझ में आया तो मेक श्योर कि आप कमेंट कीजिएगा, सारे कमेंट्स का मैं रिप्लाई करता हूँ। और आप मुझे टेलीग्राम पर आकर यहाँ पर जो चैनल है इसको आप फॉलो कर सकते हो, यहाँ पर मेरी आईडी मिल जाएगी। कुछ भी इंपॉर्टेंट अगर आप बोलोगे तो वो चीज़ें भी यहाँ पर कवर हो जाएंगी। Thank you.